बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूअर्स। व्यूअर्स, अगर आप लोगों ने ओवरऑल पाकिस्तान से wapda डिपार्टमेंट यानी NTDC डिपार्टमेंट wapda में assistantsubstationattendant का आपने रिटन टेस्ट यानी तहरीरी इम्तिहान देना है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके टेस्ट में जॉब रिलेटेड एंड टेक्निकल के तकरीबन 60% क्वेश्चन आने हैं, 60 नंबर के क्वेश्चन आने हैं। तो इस वीडियो में NTS सिलेबस के ऐन मुताबिक और वही क्वेश्चन जो आप लोगों के टेस्ट में आ सकते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में फुल तफसील के साथ डिस्कस होंगे। तो इसके अलावा अगर आप मुकम्मल 100% डेटा चाहते हैं तो वो भी आपको मुनासिब फ़ी पर मिल सकता है। तो अगर आपको सिलेबस का नहीं पता वो भी आप लोगों को प्रोवाइड हो सकता है। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। तो वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। Question number 1, three winding transformer are used each work as, तो इसका जो राइट आंसर बनता है डी ऑप्शन राइट है, ए एंड बी यानी primary and secondary. Three winding transformer are used each work as A and B यानी primary and secondary. Next question, a transformer core is laminated to, तो इसका जो राइट आंसर बनता है बी ऑप्शन राइट है, reduce eddy current losses. A transformer core is laminated to reduce eddy current losses, reduce eddy current losses. Next question, the term cogging is associated with, तो इसका जो राइट आंसर बनता है induction motors. The term cogging is associated with induction motors. Next question, which type of step up transformers, तो इसका जो राइट आंसर बनता है डी ऑप्शन राइट है, lower value to higher value. Which type of step up transformers, तो इसका जो राइट आंसर बनता है डी ऑप्शन इसका राइट है, lower value to higher values. Next question, opposition to the flow of electric current is called, तो इसका जो राइट आंसर बनता है बी ऑप्शन राइट है, resistance. Opposition to the flow of electric current is called resistance. Next question, ability of a device to store electric charge is called, तो इसका जो राइट आंसर बनता है capacitance. Ability of a device to store electric charge is called capacitance. Next question, flow of electrons through a conductor is called, तो राइट आंसर बनता है डी ऑप्शन राइट है, electric current. Flow of electrons through a conductor is called electric current. Next question, conductance is reciprocal of, तो इसका जो राइट आंसर बनता है resistance. Conductance is reciprocal of resistance. Next question, Ohm's law is not applicable to, तो इसका जो राइट आंसर बनता है ए ऑप्शन राइट है, vacuum tubes.
Ohm law is not applicable to vacuum tubes. लेकिन आप लोगों ने यह भी याद रखना है कि ओम लॉ इज़ मतलब एक एप्लीकेबल किस किस पे है, तो इसका जो राइट आंसर बनता है ये तीनों है, कार्बन रेजिस्टर्स, इसके अलावा हाई वोल्टेज करंट एंड इसके अलावा जो circuit with lower current densities. तो आप लोगों ने याद रखना है कि जो ओम लॉ is not applicable है वैक्यूम ट्यूब्स या इसके अलावा जो भी ऑप्शन होगा, क्योंकि क्वेश्चन किस तरह भी वो घुमा फिरा के पूछ सकते हैं। लेकिन आप लोगों को यह भी पता होना चाहिए कि जो ओम्स लॉ एप्लीकेबल, कि ये क्वेश्चन आता है कि ओम लॉ इज़ एप्लीकेबल, तो ऑप्शन में कोई भी होगा, कार्बन रेजिस्टर्स फिर भी ठीक होगा, हाई वोल्टेज करंट फिर भी ठीक होगा, circuit with lower current densities फिर भी ठीक होगा। तो आप लोगों ने ये भी याद रखना है। Next question, first generation computer use dash for circuitry and dash for memory. यानी इस क्वेश्चन में ये बताना है कि कंप्यूटर की जो फर्स्ट जनरेशन में सर्किटरी का मतलब होता है वो हिस्सा जिसमें सर्किट बनता है, यानी जो कंप्यूटर का मेन हिस्सा होता है, जिसको अभी हम मतलब कंप्यूटर का जो प्रोसेसर बोलते हैं, उसकी जगह पे मतलब है कि क्या यूज़ हुआ था, एंड मेमोरी यानी स्टोरेज की जगह पर क्या यूज़ हुआ था कंप्यूटर की फर्स्ट जनरेशन में। तो इसका जो राइट आंसर बनता है बी ऑप्शन इसका राइट है, vacuum tubes and magnetic drum. यानी मतलब कि अगर बात करें जो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर में जो सर्किटरी यानी जो प्रोसेसर की जगह पे जो यूज़ हुआ था वैक्यूम ट्यूब्स का एंड वाल्व्स का एंड मेमोरी की जगह पे मैग्नेटिक ड्रम का। तो अगर बात करें जो फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर, तो ये उन्नीस सौ चालीस से लेकर उन्नीस सौ छप्पन के दरमियान आए थे, उन्नीस सौ चालीस से उन्नीस सौ छप्पन के दरमियान ये आए थे और ये बहुत बड़े लार्ज साइज़ के थे और जो द फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है चार्ल्स बेबेज को। तो नेक्स्ट जो बाकी जनरेशन उनके बारे में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है किसी तरह भी, तो आप लोगों ने वो भी याद रखनी है। जैसा कि अगर बात करें तो फर्स्ट जनरेशन के बारे में आप लोगों को बता चुका हूँ कि इसमें जो प्रोसेसर की जगह पे वैक्यूम ट्यूब्स एंड वाल्व्स का इस्तेमाल हुआ था। नेक्स्ट अगर बात करें तो स्टोरेज की जगह पे मैग्नेटिक ड्रम का। तो नेक्स्ट अगर बात करें कंप्यूटर की जो सेकंड जनरेशन में ट्रांजिस्टर का यूज़ होता है, प्रोसेसर की जगह पे ट्रांजिस्टर का यूज़ हुआ था कंप्यूटर की सेकंड जनरेशन में। तो फर्स्ट जनरेशन आई थी उन्नीस सौ चालीस से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक, जो सेकंड जनरेशन थी कंप्यूटर की वो आई थी उन्नीस सौ छप्पन से लेकर उन्नीस सौ पैंसठ के दरमियान। अगर थर्ड जनरेशन की बात करें तो इसमें प्रोसेसर की जगह पे आईसी यानी इंटीग्रेटेड सर्किट का यूज़ हुआ था और साथ ये भी टेक्नोलॉजी यूज़ हुई थी एसएसआई की और एमएसआई की। तो जो थर्ड मतलब जनरेशन कंप्यूटर की अगर बात करें तो ये उन्नीस सौ पैंसठ से लेकर उन्नीस सौ इकहत्तर के बीच में आया था। तो इसमें जो यूज़ हुआ था आईसी यानी इंटीग्रेटेड सर्किट और इसमें एसएसआई और एमएसआई। तो एसएसआई की फुल फॉर्म है small scale integration, small scale integration और एमएसआई की फुल फॉर्म है मीडियम स्केल इंटीग्रेशन। तो नेक्स्ट अगर बात करें फोर्थ मतलब एक जनरेशन कंप्यूटर की, तो इसमें जिसे हम अभी प्रोसेसर बोलते हैं, प्रोसेसर का यूज़ किया गया, तो इसकी मतलब टेक्नोलॉजी इसमें यूज़ हुई थी एलएसआई की और वीएलएसआई की। तो एलएसआई की फुल फॉर्म है लार्ज स्केल इंटीग्रेशन और वीएलएसआई की फुल फॉर्म है वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशन। ये यूज़ हुआ था फोर्थ जनरेशन में और ये फोर्थ जो जनरेशन है उन्नीस सौ इकहत्तर से लाकर आगे मतलब एक बात करें दो हज़ार तक। तो नेक्स्ट अगर बात करें फिफ्थ जनरेशन की, तो इसमें जो प्रोसेसर की जगह पे यूज़ हुआ था U L S I and artificial intelligence यानी ए आई।
तो यू एल एस आई की फुल फॉर्म है अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन, और इसमें मतलब है कि ये भी यूज़ होता था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोसेसर की जगह पे, यानी काफ़ी मतलब है कि इसमें तरक्की हो गई थी, तो काफ़ी मतलब है कि फास्ट टेक्नोलॉजी यूज़ हुई थी फिफ्थ जनरेशन में। तो वैसे तो अभी तक, अ, सिक्स सेवन्थ मेरे ख्याल में जनरेशन तक, अ, अ, जो आ चुके हैं प्रोसेसर बहुत ही तेज़ फास्ट हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है सी सी स्टैंड्स फॉर। तो इस क्वेश्चन में ये बताना है कि जो सी सी की फुल फॉर्म के या सी सी का क्या मतलब बनता है। तो इसका जो राइट आंसर बनता है बी ऑप्शन राइट है, कार्बन कॉपी। सी सी की फुल फॉर्म है, ये मतलब एक ईमेल ऐसे ये मतलब है कि रिलेटेड, रिलेटेड ये क्वेश्चन है। तो सी सी की फुल फॉर्म है कार्बन कॉपी। तो एक होता है B C C, B C C, तो इसका मतलब होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। तो आप लोगों को याद रखना है कि बी सी सी पूछा जाए तो ब्लाइंड कार्बन कॉपी, अगर सिर्फ सी सी पूछा जाए तो इसकी फुल फॉर्म होगी, अ, कार्बन कॉपी। तो ये ईमेल से मतलब है कि मेलिंग से ये रिलेटेड, मेल से रिलेटेड है, ईमेल या जी मेल इससे रिलेटेड है ये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the high speed memory between the main memory and CPU is called. यानी इस क्वेश्चन में हमें ये बताना है what is the high speed memory between के दरमियान में मेन मेमोरी एंड सीपीयू। यानी इस क्वेश्चन में ये बताना है कि जो मतलब कंप्यूटर सिस्टम में जो मतलब है कि हाई स्पीड मेमोरी है जो कि दरमियान है मेन मेमोरी और सीपीयू यानी सेंट्रल प्रोसेसर यूनिट के दरमियान, तो उसका क्या नाम है। तो इसका जो राइट आंसर बनता है बी ऑप्शन राइट है, कैश मेमोरी। इसको कोई, अ, कैची मेमोरी कहते हैं, कैशे मेमोरी कहते हैं। तो, अ, कैची मेमोरी, कैशे मेमोरी, तो आपने मतलब है कि कोई भी वर्ड इस, इसका मतलब है इस्तेमाल करता है, इसको पढ़ लेना है। तो इसका जो राइट आंसर बनता है कैश मेमोरी। ये मतलब है कि मेन मेमोरी और सीपीयू के बीच में मतलब है कि ये होती है कैश मेमोरी, और ये फास्टेस्ट मतलब है कि मेमोरी है इन दोनों के बीच में। तो नेक्स्ट मतलब है कि आप लोगों को थोड़ी सी इसकी तफसील बता दूं कि जो अगर बात करें सबसे पहले आप लोगों को मेन मेमोरी का पता होना चाहिए कि मेन मेमोरी में क्या-क्या होता है। तो मेन मेमोरी में आर एम रैम और आर एम रोम, यानी R M, random access memory and R M read only memory, ये मतलब एक दोनों हैं, रैम और रोम दोनों क्या है, ये मेन मेमोरी की कैटेगरी में आती हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो मेन मेमोरी में तो आप लोगों को बता चुका हूँ रैम रोम, और नेक्स्ट अगर सीपीयू की बात करें तो सीपीयू के बीच में ये होती है कैशे मेमोरी, यानी इसको कैश मेमोरी या कैशे मेमोरी होती है। तो इसी क्वेश्चन में हमें यही पूछ रहा, पूछ रहे थे कि मेन मेमोरी और सीपीयू के दरमियान मतलब एक जो फास्टेस्ट यानी हाई स्पीड मेमोरी होती है उसका क्या नाम है, तो उसका नाम है कैशे मेमोरी। तो आप लोगों को पता होगा कि सबसे पहले मतलब अगर सेकेंडरी मेमोरी की बात करें तो इसको हम इसकी एग्जांपल है हार्ड डिस्क। इसके बाद मतलब है कि मेन मेमोरी की बात करें रैम रोम, तो इसके बाद कैश मेमोरी और इसके बाद होती है रजिस्टर। अगर वैसे अगर ये क्वेश्चन आता है कि या हाई स्पीड मेमोरी उसमें मतलब है कि, अ, मेन मेमोरी या इसके बिटवीन का नहीं कहा जाता, सिर्फ ये क्वेश्चन आता है कि हाई स्पीड मेमोरी, तो उसमें अगर रजिस्टर्ड भी मतलब एक ऑप्शन में है तो आप लोगों का राइट आंसर होगा रजिस्टर्ड। सबसे जो फास्टेस्ट मेमोरी है वो है रजिस्टर्ड, उसके बाद है कैश मेमोरी, उसके पीछे रैम, उसके बाद मतलब है कि रोम और, अ, सेकेंडरी मेमोरी। तो उम्मीद है कि इसको ये आप लोग का क्वेश्चन क्लियर हो चुका होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है whenever the data is found in the cache memory is called, यानी इस क्वेश्चन में ये बताना है कि मतलब है कि जो डेटा फाउंड हो जाता है हम तलाश उसे कर सकते हैं कैश मेमोरी में, तो वो क्या कहलाता है।
तो इसका जो राइट आंसर बनता है ऑप्शन राइट है हिट, वो एच आई टी वो हिट कहलाता है। जो हमें डेटा मतलब है कि कैश मेमोरी से मिल जाता है वो हिट कहलाता है। तो ये इसकी आप थोड़ा सा आपको डिटेल से तफसील से बताता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये कैश मेमोरी है, ये सीपीयू यानी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, और इसके नीचे मतलब इसके साथ ही रजिस्टर्ड होते हैं, और ये मतलब है कि मेन मेमोरी। अच्छा, इस जो अभी जो क्वेश्चन आप लोगों को बताया, इस क्वेश्चन की हम बात कर रहे हैं कि जो डेटा कैश मेमोरी से सीपीयू को मिल जाता है वो तो क्या कहलाता है, एच आई टी, वो तो हिट कहलाता है। अच्छा, जो कैश मेमोरी से मिल जाता है। अच्छा, ऐसा कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कैश मेमोरी में डेटा पहले ही काफ़ी होता है, मतलब है कि वो, अ, पीछे से मतलब कि, अ, कभी-कभी ये खाली होती है, मतलब है कि सीपीयू को डेटा फराहम नहीं कर सकती किसी वजह से, तो वो डेटा फिर आएगा मेन मेमोरी से। मेन मेमोरी यानी आर एम यानी रैंडम एक्सेस मेमोरी से डेटा आएगा, तो वो कहलाएगा मिस। तो आप लोगों ने ये याद रखना है, वो कहलाएगा मिस। यानी जो डेटा कैश मेमोरी से मिल जाएगा सीपीयू को वो कहलाएगा हिट, और डेटा जो डेटा नहीं मिलेगा वो आएगा मेन मेमोरी यानी रैम से, तो वो कहलाएगा मिस। तो आप लोगों ने ये दोनों याद रखनी है। तो इस क्वेश्चन में भी यही पूछा जा रहा था कि जो मतलब एक कैश मेमोरी से जो मतलब एक डेटा फाउंड हो जाता है उसको हम हिट कहते हैं, और जो फाउंड नहीं होता उसको हम मिस कहते हैं। ये आप लोगों ने याद रखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a fuel cell in order to produce electricity burns. तो इसका जो राइट आंसर बनता है hydrogen. A fuel cell in order to produce electricity burns hydrogen. तो next question, photovoltaic energy is the conversion of sunlight into, तो इसका जो राइट आंसर बनता है chemical energy. Photovoltaic energy is the conversion of sunlight into chemical energy. Next question, the energy of motion associated with an object's movement is called, तो इसका जो राइट आंसर बनता है kinetic energy. The energy of motion associated with an object's movement is called kinetic energy. Next question, the energy of heat transferred through a conduction, convection and radiation is called, तो इसका जो राइट आंसर बनता है सी ऑप्शन राइट है thermal energy. The energy of heat transferred through conduction, transferred through conduction, convection and radiation is called, तो इसका जो राइट आंसर बनता है थर्मल एनर्जी। तो next question, the kinetic energy that an electron gains when accelerated between two points with a potential difference of 1 volt is called, तो इसका जो राइट आंसर बनता है ए ऑप्शन राइट है electron volt. The kinetic energy that can electron gains when accelerated between two points with a potential difference of 1 volt is called, तो इसका जो राइट आंसर बनता है इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये थी आज की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो तक खुदा हाफिज़।